हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका Neelam Cooking Recipe channel में। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही स्पेशल रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। अक्सर हमारे घरों में खाना खाने के बाद दाल या सब्जी एक आधी कटोरी बच ही जाती है दोस्तों। तो हम क्या करते हैं लेडीज़ लोग, उसे फ्रिज में रख देते हैं और उसे जब खाना होता है नॉर्मल से सिंपल उसे हम गर्म करते हैं या किसी पैन या कढ़ाई में उसे हम फ्राई कर लेते हैं और फिर उसे खाते हैं। या कई बार हमारे घरों में ऐसा होता है कि हमने सिंपल सब्जी या दाल को बनाया है और अचानक से हमारे यहाँ कोई गेस्ट पहुँच जाते हैं, तो ऐसे में हमें उस सिंपल दाल और सब्जी को खिलाने में थोड़ा अच्छा नहीं महसूस होता है। तो ऐसी स्थिति के लिए दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसा इस दाल और सब्जी को फ्राई करने का तरीका बताऊंगी जिसका टेस्ट आपको एकदम ठेले पे जिस तरह का स्ट्रीट फूड का स्वाद लगता है दोस्तों, उसका स्वाद जैसा लगेगा। और इस बची हुई दाल और सब्जी को खाने के लिए आपके बच्चे आपस में झगड़ने लगेंगे और आपके घर में जो मेहमान आए हैं अगर उन्हें आप इसको खिलाते हैं तो आपका तारीफ़ करते हुए नहीं थकेंगे। और इसका एक फ़ायदा और है दोस्तों, अगर आपके शरीर में आयरन की कमी है, हीमोग्लोबिन और खून की कमी है, अगर आपको काम करते समय आप जल्दी ही थक जाते हैं, आपको थकान और कमजोरी महसूस होती है, तो इन सब में भी ये रेसिपी आपको बहुत ही हेल्प करेगा, क्योंकि इस रेसिपी से आपको आपके शरीर में भरपूर मात्रा में आयरन मिलेगा, जिससे आपका हीमोग्लोबिन और खून भी बढ़ेगा दोस्तों। क्योंकि इसे हम लोहे के तवे पे फ्राई करेंगे और हमारे शरीर में खून की कमी का मुख्य कारण होता है दोस्तों आयरन की कमी। और जब हम इस रेसिपी को आयरन के लोहे के तवे पर फ्राई करेंगे दोस्तों, तो इस रेसिपी में आयरन की मात्रा आ जाता है, जिसकी वजह से हमारे शरीर को भरपूर मात्रा में आयरन मिलता है और हमारे शरीर का हीमोग्लोबिन और खून की कमी भी दूर होता है दोस्तों। तो आज मैं आप लोगों के साथ जो दाल और फ्राई करने का आइडिया शेयर करने वाली हूं दोस्तों, इससे आपको दो फायदे होने वाले हैं। एक तो इस ये दाल और ये सब्जी इतना टेस्टी हो जाता है दोस्तों कि आपके इसके आगे रेस्टोरेंट का जो दाल मखनी होता है उसका स्वाद भी फीका पड़ जाएगा दोस्तों। इतना ये दाल टेस्टी हो जाता है, बिल्कुल आपको स्ट्रीट फूड जैसा लगेगा ये। और दूसरा, आपके शरीर में जो आयरन की कमी है वो भी पूरा कर देगा ये। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में शेयर करिएगा। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी दाल लिया है बनाया हुआ और यहाँ मैंने लोहे के तवे जिस पर हम रोटी बनाते हैं उसे गरम कर लिया है। अब इस पे हम क्या करेंगे, सरसों तेल डालेंगे। आप चाहे तो दूसरा तेल भी यूज कर सकते हैं।
अगर आप केवल आयरन की कमी को दूर करने के लिए इस रेसिपी को फ्राई करना चाहते हैं तो आपको फ्राई करने का भी ज़रूरत नहीं है। किसी भी रेसिपी को आप दाल या सब्ज़ी को आप पाँच मिनट के लिए तवे पर, लोहे के तवे पर गरम करके खाइए, आपका आयरन की कमी दूर हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने तेल गरम कर लिया था, उसमें जीरा डाल लिया। जब हमारा जीरा यहाँ पर ब्राउन हो जाएगा तो इसमें हम बारीक कटी हुई अदरक और लहसुन डालेंगे। और जब हमारा लहसुन और अदरक हल्का ब्राउन हो जाए तो इसमें हम थोड़ा सा हींग डालेंगे। अगर आपको हींग नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ही डाला है, ज़्यादा नहीं डालना है, हल्का सा ही डालना है। और इसके बाद इसमें हम बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और प्याज बारीक कटी हुई डालेंगे। और प्याज को हमें यहाँ पर सुनहरा होने तक भूनना है। आप चाहें तो इसमें और मसाले ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर ज़्यादा मसाला ऐड नहीं किया है। तो यहाँ पर हमारा प्याज जो है ब्राउन हो गया है। यहाँ पर बारीक कटी हुई एक मैंने टमाटर डाल दिया है। अब इस टमाटर को सॉफ्ट होने तक हम भूनेंगे। इसको सॉफ्ट होने के लिए मैंने यहाँ पर हल्का सा नमक डाल दिया है। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे और इसे ढक कर हल्का सा पकाएँगे ताकि टमाटर हमारा सॉफ्ट हो जाए। और इसके बाद हम क्या करेंगे दोस्तों कि हमारा जो दाल है इसमें डाल देंगे। टमाटर हमारा सॉफ्ट हो गया है। इस स्टेज पर आप और मसाला एक्स्ट्रा डालना चाहते हैं, जैसे में गरम मसाला हो गया, कसूरी मेथी हो गया, उसे भी आप डाल सकते हैं। आपके जो आप मैगी मसाला भी इसमें डाल सकते हैं, जिससे आपका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है, लेकिन मैंने यहाँ कुछ नहीं डाला है। तो मैंने यहाँ पर दाल डाल दिया है और इसे मिक्स कर लेंगे। मैं तो इसी तरह से इसे फ्राई कर लेती हूँ दोस्तों, और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, इसीलिए इस रेसिपी को आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी भी डाल लिया है, इसे मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद हम कम से कम इसे पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पर यहाँ खौलाएँगे। तो यहाँ पर इसमें उबाल आ गया है, आप देख सकते हैं दाल कितना टेस्टी दिख रहा है। इसका टेस्ट दोस्तों जो हम नॉर्मली Dal fry करते हैं किसी पैन या कढ़ाई में, उससे बिल्कुल अलग लगता है, उससे कई गुना ज़्यादा ज़बरदस्त और टेस्टी लगता है दोस्तों। इसका टेस्ट आपको रेस्टोरेंट में जो दाल मखनी मिलता है उसको भी ये फेल कर देता है, इतना ये टेस्टी लगता है दोस्तों। एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई करिएगा और ट्राई करके हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर मैंने इसे पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पर फ्राई कर लिया है। लास्ट में इसमें हम बारीक कटी हुई धनिया पत्ती डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद गैस का फ्लेम बंद कर लेंगे। और ये देखिए यहाँ पर हमारा टेस्टी Dal fry होके तैयार हो गया है। ये Dal fry का टेस्ट जो होता है ना दोस्तों, जो स्ट्रीट फूड और रेस्टोरेंट में दाल मखनी मिलता है उसका भी स्वाद को ये फेल करने वाला दाल है दोस्तों। एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई करिएगा। उम्मीद है आज की ये रेसिपी आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, ताकि जब भी मैं इसी प्रकार की वीडियो अपने चैनल पर डालूं आपको notification मिल जाएगा। लेकिन notification पाने के लिए आपको bell icon को प्रेस करके उसे ऑल पे सेट करना होगा। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।